Aerial stem. Aerial stem में भी मेन फोर है, एक्चुअली मेन थ्री है, पर हम फोर पढ़ेंगे। पहला समझिएगा, देखो बनाइएगा। सपोज करो ये एक स्टेम है, मेन स्टेम है, इस पे नोड्स हैं, बीच बीच में इंटरनोड्स हैं, ये नोड से एक लीफ निकली, यह एक्सिल पोजीशन है, यहाँ एक axillary bud है। कायदे से इसे क्या बनाना चाहिए, या तो या तो ब्रांच या तो फ्लावर। पर मान लो इसने एक ऐसा स्पाइरली कॉइल्ड स्ट्रक्चर बना दिया, तो ये हवा में बनना चाहिए थी ब्रांच, लेकिन बन गया टेंड्रिल। टेंड्रिल ऐसा क्यों करेगा, क्यों बनेगा ये स्ट्रक्चर? एनी आइडिया? कहां देखे हैं? बेल में नहीं देखे ऐसे स्ट्रक्चर्स क्लाइंबिंग के लिए। सो यहां पे क्लाइंबिंग यानी सपोर्ट देने के लिए इस पेड़ को, क्लाइंबिंग या सपोर्ट के लिए ये स्ट्रक्चर बन जाता है। क्लाइंबिंग या सपोर्ट, स्टेम टेंड्रिल हो गया ये, स्टेम टेंड्रिल, क्लाइंबिंग या सपोर्ट। चलिए लिखिएगा, ये किससे बना है? डेवलप फ्रॉम, किससे बना है बताइए? वेरी गुड, axillary bud या एडवेंटिशियस बड, क्या लिखूं? इसीलिए तो फंडे क्लियर कर रही हूं पहले ही आपके। एक्सिलरी, एडवेंटिशियस बड तो लीफ और रूट वाली है। कैसा है देखो, लंबा, दुबला पतला की मोटा होगा, पतला सा होता है और स्पाइरली कॉइल्ड है। लिखिएगा स्लेंडर यानी दुबला पतला एंड स्पाइरली कॉइल्ड। हमने पहले ही लिख दिया है, it will help the plant in climbing, यानी उसको सपोर्ट देगा। Help the plant in climbing हमने ऑलरेडी लिख दिया है। क्या मैं इसे axillary bud का भी मॉडिफिकेशन कह सकती हूँ? ठीक है, चलिए अब इसकी ट्रिक है टाइगर। क्या ट्रिक है? टाइगर। पाटनी हटा दो भाई, टाइगर की शादी दिशा पाटनी से हो जाती तो दिशा तो बनती दिशा श्रॉफ और टाइगर बनता टाइगर पॉट पाटनी, पर अब तो उनका ब्रेकअप हो गया, अब तो दिशा पाटनी का कोई और बॉयफ्रेंड हो गया, तो हमने उसको ट्रिक से भी हटा दिया। भाई असली जीवन में शादी नहीं कर रहे हो तो अलग हटो। तो हमारी ट्रिक है अब टाइगर, टी मतलब टेंड्रिल और जी मतलब गार्ड फैमिली और ग्रेप। अंगूर की बेल में आप ऐसे स्ट्रक्चर्स देख पाएंगे। गार्ड फैमिली जिसमें खीरा, कद्दू, तरबूज ये सब आता है। लिखिए इसके एग्जाम्पल्स, मैं यहां लिख रही हूं, आप नीचे लिखिएगा। ट्रिक है टाइगर, टी का मतलब टेंड्रिल, और जी से है ग्रेप वाइन। ग्रेप वाइन मतलब ग्रेप्स, ये रहा ग्रेप वाइन्स मतलब ग्रेप, अंगूर की बेल। और दूसरा गार्ड्स, गार्ड्स, गार्ड्स में आता है खीरा, कद्दू, तरबूज। क्या क्या आता है? खीरा, कद्दू यानी पंपकिन और तरबूज यानी वाटरमेलन। इन सब की बेल ऐसे ही होती है, उनमें टेंड्रिल्स मिलते हैं। डायरेक्ट क्वेश्चंस आते हैं, यहां ट्रिक्स बहुत काम आएंगी आपके, ठीक है। चलो अब और क्या हो सकता है। देखो ये सब एरियल नहीं है, अंडरग्राउंड नहीं है, हवा में बन रहा है, एरियल है। दूसरी कंडीशन बनाते हैं, आइए। अगेन ये स्टेम थी, इधर नोड्स थे, बीच बीच में इंटर नोड्स थे, इधर एक लीफ लगी थी, इधर एक्सिलरी बड थी, बनना चाहिए था ब्रांच, लेकिन बन गया कांटा, थॉर्न, कांटा बन गया थॉर्न। ये वुडी है, पॉइंटेड है, वुडी पॉइंटेड, क्या काम करेगा, क्यों बना होगा कांटा? प्रोटेक्शन, रक्षा करने के लिए। चलिए आइए लिखते हैं यहाँ पे। ये भी किससे बना है? एक्सिलरी बड से, पर ये वुडी है, ये स्ट्रेट है, वो कॉइल्ड था, ये पॉइंटेड है, प्रोटेक्ट करेगा पेड़ को ब्राउजिंग एनिमल से। आइए लिखते हैं, डेवलप फ्रॉम, डेवलप फ्रॉम वही सेम एक्सिलरी बड, ये है वुडी, लकड़ी का वुडी, ये कॉइल्ड था टेंड्रिल, ये है straight and pointed, straight and pointed. ये सपोर्ट या क्लाइंबिंग करवा रहा है, पेड़ को ऊपर चढ़वा रहा है, जबकि ये प्रोटेक्शन देगा, रक्षा करेगा, प्रोटेक्ट फ्रॉम, इसको चरने वाले ब्राउजिंग एनिमल से, ब्राउजिंग एनिमल से। तो ये प्रोटेक्शन के लिए हुआ है, ये प्रोटेक्शन नहीं है, ध्यान रखना, रक्षा नहीं कर रहा, सपोर्ट दे रहा है, ऊपर चढ़ने में मदद कर रहा है। थोड़ी सी वीक होगी मेन स्टेम कहीं ना कहीं। किन पेड़ों में कांटे देखे गुलाब के अलावा? लेमन, नींबू, तो जो सिट्रस वाली फैमिली है वो इसी में आती है। उसको एक ट्रिक से याद कराती हूँ। ट्रिक ये है कि जो थॉर मूवी है वो बिग सिनेमा में लगी है। मैं यहां लिख रही हूं एग्जाम्पल, बिग मतलब बोगेनवेलिया। अगर किसी को गार्डनिंग का शौक है तो बोगेनवेलिया जरूर देखा होगा, उसमें कांटे कांटे होते हैं। और बिग सिनेमा, सिनेमा मतलब सिट्रस, इसमें नींबू, मौसम्बी, संतरे सब आ जाएंगे। थॉर पिक्चर लगी है, थॉर मालूम है ना, तो थॉर से थॉर ने याद रख लेना, थॉर इन बिग सिनेमा।
ट्रिक लिख लेना आप लोग नीचे ही, मैं लिखवा देती हूँ ट्रिक। हो गया, ये हटा दूं स्लाइड, लिख लो, देखो लिखो, Thor in big cinema, bougainvillea, citrus और थॉर मतलब ये थॉर्न की बात कर रहे हैं, थॉर इन बिग सिनेमा। हो गया, चलो अब आगे बढ़ते हैं। ये देखो, ये एनसीईआरटी का डायग्राम देखिएगा, ये, ये जो वायरस, वायरली कॉइल्ड स्ट्रक्चर्स हैं, स्टेम मॉडिफाइड इनटू टेंड्रिल, क्या दे रहा है ये? सपोर्ट दे रहा है। दूसरा डायग्राम देखो, ये देखो, ये स्टेम है, ये नोड होगा, ये लीफ निकली, यानी ये एक्सिल पोजीशन है, यहां बड होगी और इससे कांटा बन रहा है। कांटे को थॉर्न कहते हैं, थ्योरी में थॉर्न लिखा है, यहाँ पे स्पाइन लिख दिया, एक ही बात है ना, कांटे को स्पाइन भी कह सकते हैं। ये रक्षा कर रहा है, प्रोटेक्शन कर रहा है। आइए हम भी स्पाइन वर्ड भी लिख देते हैं ताकि अपन कंफ्यूज ना हो। हालांकि एनसीईआरटी की थ्योरी में इसे थॉर्न लिखा हुआ है। अब बड़ा मजेदार कुछ पढ़ा रही हूं आपको, ध्यान से सुनिएगा, वेरी इंपॉर्टेंट। मान लो एक डेजर्ट का पेड़ है, ओपंशिया अगर नाम सुनाओ, यूफोरबिया अगर नाम सुनाओ, कैक्टस है ऐसा समझ लो। कैक्टस में कांटे कांटे होते हैं, वो ये कांटे नहीं है। कैक्टस के कांटे कैक्टस की पत्तियां हैं। लीफ मॉडिफाई होके स्पाइन बन गई है, बड़ा ध्यान से सुनना, लीफ मॉडिफाई होके स्पाइन। जब अगली क्लास में लीफ पढ़ाऊंगी तो लीफ के मॉडिफिकेशन में बताऊंगी कैक्टस के कांटे। अब समझो ऐसा क्यों हुआ। मैंने आपको बताया था कि लीफ में छेद होते हैं छोटे छोटे, स्टोमेटा, उनके थ्रू O2 CO2 exchange भी होता है और उनके थ्रू वाटर का लॉस भी होता है इन द फॉर्म ऑफ भाप, वाटर वेपर। क्योंकि ऑलरेडी इन प्लांट्स में पानी की कमी है, ये डेजर्ट में मिलने वाले पेड़ हैं, अगर इनमें नॉर्मल पत्तियां रहीं तो पानी का लॉस होगा और डिहाइड्रेशन से ये मर जाएंगे। तो नेचर ने इनकी पत्तियों में को कांटों में कन्वर्ट कर दिया ताकि सरफेस एरिया रिड्यूस हो जाए और वाटर का लॉस ना हो और ये डिहाइड्रेशन से ना मरे। पर इस कारण एक बहुत भारी समस्या उत्पन्न हो गई कि अगर लीफ कांटा बन गया तो फोटोसिंथेसिस कौन करेगा, तो भूख से मर जाएगा पेड़। आ रहा है समझ? पानी के मरने से तो बचा लिया, पानी की कमी से तो भूख से मर जाएगा। तो नेचर ने क्या किया, इसकी स्टेम को फोटोसिंथेटिक बना दिया, ग्रीन बना दिया। तो ये जो आप देखते हो ना, ऐसा कैक्टस देखे होंगे आपने, और ये कांटे, ये कांटे कांटे तो इसकी पत्तियां हैं, लीव्स, और ये जो ग्रीन दिख रहा है बाकी, ये इसकी स्टेम है जो ग्रीन है, फोटोसिंथेटिक है। एक पेड़ होता है यूफोरबिया, उसमें ऐसी होती है, ये ऐसी ऐसी स्टेम मिलती है ऐसी, और ये कांटे कांटे हैं, ये लीव्स है। इसमें फ्लेशी है, गब्दल गब्दुल सी, इसमें थोड़ी सिलेंड्रिकल है, बात एक ही है, ग्रीन फोटोसिंथेटिक स्टेम। आइए लिखते हैं, ग्रीन, फ्लेशी और सिलेंड्रिकल फोटोसिंथेटिक स्टेम। क्या जबरदस्त बात है, स्टेम फोटोसिंथेसिस कर रही है। और क्यों कर रही है? Because leaves are modified into spine. और लीव्स क्यों स्पाइन बन गई हैं? ताकि सरफेस एरिया कम हो जाए और वाटर का लॉस ना हो। तो पत्तियां कांटे बन गई और स्टेम पत्तियों का काम करने लग गए। यहां पर फोटोसिंथेसिस मॉडिफाइड फंक्शन है, फोटोसिंथेसिस। या सपोर्ट क्लाइंबिंग था, या रक्षा करना था, या फोटोसिंथेसिस था। ऐसी स्टेम को बोलते हैं फाइलोक्लैड। क्या बोलते हैं? फाइलोक्लैड। याद रखने का तरीका, फाइलो फोटोसिंथेसिस, पी पी देखो, फोटो फाइलो। एक और तरीका बताती हूं याद रखने का, फाइलो वर्ड लीफ के लिए यूज करते हैं, पत्ती के लिए। ये स्टेम पत्ती का काम कर रही है, फोटोसिंथेसिस कर रही है, इसीलिए इसे फाइलोक्लैड बोल देते हैं। यस बिल्कुल Krishna, absolutely correct. Srishti you are absolutely correct, सही आंसर्स हैं आपके। ये है एग्जाम्पल्स में, ये ओपंशिया है, जो फ्लैशी वाला है वो ओपेंशिया होता है, और ये यूफोरबिया है, यूफोरबिया। I am sure ये वाले कैक्टस आपने कॉमनली घरों में देखे होंगे, बहुत कॉमन है। दोनों वॉवल से शुरू हो रहे हैं, ओ ई, ओपंशिया यूफोरबिया, रटे होने चाहिए। ये तीन एनसीईआरटी में दिया है, वेरी इंपॉर्टेंट। आइए इसकी थ्योरी दिखाती हूँ, यहाँ ये सब दिख जाएगा आपको। देखिए, some plants of arid region, यानी जहां ड्राई कंडीशन है, स्टेम या तो फ्लैटेंड हो जाएगी ओपंशिया, या फ्लैशी सिलेंड्रिकल हो जाएगी यूफोरबिया, ग्रीन फोटोसिंथेटिक हो जाएगी, leaves are reduced to spine ताकि वाटर लॉस ना हो। इनमें ऑफकोर्स क्लोरोफिल मिलेगा तभी ग्रीन है, और फोटोसिंथेसिस कैरी आउट करेंगी। तो आप यहां पर ये पॉइंट भी लिखना, ये मैं गलती से गलत लिख गई हूं, एक सेकेंड। फ्लैट या तो चपटी है या सिलेंड्रिकल है, फ्लैटेंड या तो चपटी है या सिलेंड्रिकल है, फ्लैशी सिलेंड्रिकल। ये ओपंशिया में है, ये यूफोरबिया में है। और ऑफकोर्स इसमें क्लोरोफिल मिलेगा, आप नीचे लिख लेना कंटेन क्लोरोफिल, तभी तो ग्रीन कलर की हुई है। एनसीईआरटी में ग्रीन कलर नहीं लिखा, पर ये लिखा है they contain chlorophyll, they carry out photosynthesis. और ये मिलेगी कहां, लिख लेते हैं प्लांट्स ऑफ एरिड रीजन, जहां पे पानी की कमी है, एरिड रीजन।
फाइलोक्लैड, इसे कई बार क्लैडोफिल भी कह देते हैं, फाइलोक्लैड या उल्टा कर दो क्लैडोफिल। हालांकि आपसे क्लैडोफिल नहीं पूछेंगे, आपको फाइलोक्लैड ही याद रखना है। अब एक और है जो एनसीईआरटी में नहीं दिया, फोर्थ लिखना क्लैडोड। क्लैडोड ये आप नहीं भी याद करोगे, भूल जाओगे, चलेगा। क्लैडोड ई आएगा ये, क्लैडोड, क्लैडोड लास्ट में, cladode, C L A D O D E. कुछ नहीं है, सेम है, ड्राई एरिया के हैं, leaves are reduced to spine है, स्टेम ग्रीन फोटोसिंथेटिक हो गई है, सब कुछ सेम है। एक डिफरेंस होता है समझना। कैक्टस तो आपने देखा होगा इसे ग्रो करता जाता है, अनलिमिटेड ग्रोथ होती है, उसमें लिमिटेड ग्रोथ होती है, एक ही बार ग्रो करता है बस, ऐसे ब्रांचिंग नहीं होती जाती है। इसका बस एग्जाम्पल याद कर लो, एस्पैरेगस। ये देखिए दिखाती हूं आपको, एस्पैरेगस, सब कुछ सेम है। आप लिख लो like like phylloclade, like phylloclade with limited growth, limited growth, ज्यादा फैलता नहीं है ये। कैक्टस तो कैसे बढ़ता जाता है, विथ लिमिटेड ग्रोथ। आपसे एनसीईआरटी में क्लैडोड नहीं दिया है, ये देखो ऐसा, ये क्या है, ये तो फाइलोक्लैड है, ये ये बिल्कुल क्लैडोड है, बिल्कुल मत ध्यान रखो, चलेगा। टेंड्रिल, थॉर्न और phylloclade should be on your tips, very very important. ये देखिए ये क्या है, टेंड्रिल, ये क्या है, थॉर्न, स्पाइनियस थॉर्न। तो ये तीन हो गए फूड स्टोरेज के लिए, ये क्लाइंबिंग सपोर्ट के लिए, ये प्रोटेक्शन के लिए और ये वेजिटेटिव प्रोपोगेशन के लिए।